वोटिंग लाइन जो है वो खुल गई हैं और ऐसे में टॉप फाइव के लिए लगातार वोटिंग हो रही है। लेकिन जहाँ कल जो है प्रियंका आगे थी, वहीं अभी जो ट्रेंड सामने आ रहे हैं वो कुछ और कहते हैं। तो अभी के जो वोटिंग ट्रेंड है वो एमसी स्टैन नंबर वन पर बता रहा है, शिव ठाकरे नंबर दो पर, प्रियंका नंबर तीन पर, अर्चना चार पर और पाँचवें नंबर पर शालीन भनौत। जी हाँ, ये वोटिंग ट्रेंड जो है सामने आ रहे हैं कि फिलहाल जो है एमसी स्टैन नंबर वन पर पहुँच गए हैं। तो the real खबरी ने इस बात का दावा किया है कि स्टैन वन पर है जिसको 34 परसेंट वोट मिल रहे हैं, शिव ठाकरे नंबर दो पर जिसको 29 परसेंट, प्रियंका को 28 परसेंट, अर्चना को 5 परसेंट और शालीन को 3 परसेंट वोट जो है मिल रहे हैं। तो एक बात तो साफ है कि जिस तरीके से ये वोटिंग परसेंटेज सामने आ रही है, अगर यही रहा तो क्या स्टैंड ट्रॉफी लेकर चला जाएगा। हालाँकि कल जब वोटिंग लाइन ओपन हुई तब ये माना जा रहा था कि आ, इस तरह की खबर थी कि जो प्रियंका है उसको सबसे ज्यादा वोट मिल रहे हैं। घर के अंदर ऑडियंस गई, वो ऐसा लग रहा था कि मानो शिव की ही फैन है और शिव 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 इस तरीके से हो रहा था कि मुझे लगा कि फिनाले से पहले जो बाकी कॉन्टेस्टेंट है उनका मोराल इतना डाउन ना हो जाए कि उन्हें लगे कि बाबा यहाँ तो सिर्फ शिव की इतनी पॉपुलैरिटी है कि सिर्फ शिव ही, मतलब ऐसा लगता है कि शिव विनर बनेगा। तो आपको क्या लगता है कि ये जो वोटिंग ट्रेंड सामने आ रहे हैं, हालाँकि अभी आप लोगों के पास बहुत समय है और लाइव वोटिंग भी हो सकती है फिनाले के दिन, तो अब ये देखना होगा कि आखिरकार जो है ट्रॉफी कौन लेकर जाता है। पर आपको क्या लगता है कि अब हमें टॉप फाइव मिल गए हैं? निमृत, कल मैं देख रही थी कि बहुत सारे लोगों का ये कहना था कि निमृत के साथ गलत हुआ, उसका एविक्शन अनफेयर था, लेकिन क्या आपको भी ये लगता है और क्या आपको लगता है कि अगर निमृत नहीं जाती तो इनमें से कौन होता जो टॉप फाइव डिजर्व नहीं करता था? अपनी राय जो है हमें जरूर बताएँ।